नमस्कार, नवरात्रि पर्व की और आज दशहरा पर्व की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आज मेरे साथ मध्य प्रदेश के एक ऊर्जावान विधायक, लोकप्रिय विधायक आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है विधायक जी आपका।
धन्यवाद सर बहुत।
कांग्रेस के एक और विधायक अब कांग्रेस पार्टी का दामन छोड़कर भाजपा में शामिल होने जा रहे हैं। आज उन्होंने इस्तीफा दिया है, राहुल लोधी। अभी कुछ दिन पूर्व आप उनसे मिले थे, तो क्या हो रहा है? कांग्रेस के लगातार विधायक कांग्रेस का दामन छोड़कर आखिर क्यों जा रहे हैं?
अभी मेरी उनसे कोई बात नहीं हो पाई है, क्यों पार्टी छोड़ के गए हैं, क्या कहना कि बस सुना है ना, मैंने अभी उनसे चर्चा की है ना अभी उनसे कोई बात हुई है। फिर भी बात करने के बाद पता चलेगा कि किस कारण से उन्होंने ये फैसला लिया है, सही है गलत है अभी ये भी नहीं कह सकते सही।
अवैध खनन को लेकर लगातार जिले में आप देख रहे हैं कि गाडरवारा विधानसभा में चाहे चीचली हो, चाहे दुधी नदी हो, चाहे पनागर हो, वहाँ लगातार गोलीकांड सुनने में आते हैं। हर दस पंद्रह बीस दिन में एक बड़ा विवाद हो रहा है। तो आखिर इस इन सब चीज़ों के पीछे क्या लगता है आपको? क्या प्रशासन की मिली भगत का कारण है, या फिर जो हमने देखा है कि कांग्रेस की जो सिटिंग एमएलए है वहाँ पर सुनीता पटेल, उन्होंने हमने देखा कांग्रेस के पंद्रह महीने के शासन में उन्होंने लगातार अवैध खनन को लेकर सवाल उठाए हैं, अब वो खामोश दिखाई दे रही हैं। क्षेत्रीय सांसद जी की अगर हम बात करें, वहाँ से जो गौतम पटेल हैं प्रत्याशी, तो उन्होंने वहाँ पर जाकर खदानें बंद करवाई हैं। तेंदूखेड़ा छोड़ दें, नरसिंहपुर छोड़ दें और गोडेगांव छोड़ दें, लेकिन गाडरवारा में लगातार धनलक्ष्मी के द्वारा लगातार विवादों की खबरें सुनने मिल रही हैं। ऐसे में कैसे जिले में जो भय का माहौल है वो कैसे खत्म होगा?
आम जनता में वाकई गाडरवारा विधानसभा क्षेत्र में पूरे में भय का वातावरण बना हुआ है। कल परसों फिर गोली चली है, गोली लगी, पुलिस ने मामला कायम किया है। गाडरवारा विधायक जी अभी बाहर चुनाव प्रचार में गए हैं, उनका गोहद तरफ भिंड में चुनाव प्रचार में, यहाँ वो है नहीं है। अभी हम लोग भी बाहर चुनाव प्रचार में लगे हैं। तीन तारीख का मतदान होने के बाद नरसिंहपुर जिले में कलेक्टर एसपी के साथ एक बैठक होगी, उसमें चर्चा की जाएगी कि इस प्रकार का वातावरण जिले में नहीं चलेगा। सारे जनप्रतिनिधियों को बुलाया जाएगा, मीडिया भी रहेगी, अधिकारी भी रहेंगे। अगर इस प्रकार की गतिविधियों पर शीघ्र रोक नहीं लगाई जाएगी तो फिर सख्ती से इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इस प्रकार के लोग नरसिंहपुर जिले में नहीं रहेंगे, चाहे वो किसी का संरक्षण हो, किसी का आशीर्वाद हो, कहीं के बाहुबली आए हों, कहीं कोई भी हो। नियम से अपना काम करें, जो उनके नियम में आता है, जो पॉइंट उनको अथराइज हुए हैं उन पर जाके वो अपना उत्खनन करें, हमें कोई आपत्ति नहीं है। हमारे जिला पंचायत अध्यक्ष जी भी अनशन पर बैठे थे, पूर्व अध्यक्ष जिला देवेंद्र पटेल जी, उनने भी मांग रखी, लेकिन हम लोग चुनाव की व्यस्तता के कारण अभी बाहर हैं, जिले में नहीं है। मैं आज अभी आपने ध्यान आकर्षित कराया, मैं कलेक्टर महोदय से, पुलिस अधीक्षक जी से बात करूंगा और उनको बताऊंगा कि ज़िले में इस प्रकार से फिर ये गतिविधियाँ बीच में पिछले माह बंद हो गई थी सितंबर में, और फिर चालू हो रही हैं अभी, जिन पर हम रोक लगाएंगे। आप निश्चिंत रहिए, नरसिंहपुर जिले में अमन चैन रहेगा, कहीं के भी लोग होंगे उनको अलग किए जाएंगे। गाडरवारा विधायक जी आ जाएं, वो स्वयं सक्षम है वहाँ उत्खनन रुकवाने के लिए। अगर उन्हें लगेगा कि हम लोगों का सहयोग तो हम लोग भी जाएंगे, प्रशासन जाएगा। और यहाँ नर्मदा जी में ककरा घाट में, हमारे तेंदूखेड़ा विधानसभा में, नरसिंहपुर विधानसभा में, यहाँ कहीं भी उत्खनन नहीं होगा, ना मशीन उतरेगी इनकी वहाँ पर।
रॉयल्टी की बात करें तो जो रॉयल्टी लगती थी पहले आम आदमी को, गरीब परिवार को पहले ढाई से दो हज़ार तक में ट्रॉली मिल जाती थी। डम्फर की अगर हम बात करें तो दस बारह हज़ार में अब डम्फर मिल जाते थे, लेकिन वर्तमान में इतना हाई रेट करके रखा है तो जो आम गरीब परिवार है ज़िले का, उसको घर बनाने में, उसको खुद का संसाधन जुटाने में बड़ी तकलीफ जा रही है और बहुत बढ़ चढ़ कर रॉयल्टी ली जा रही है।
स्थानीय लोगों को जो ट्रैक्टर ट्राली वाले हैं, लोकल में रेत लाते हैं, उनको वाकई पूरे मध्य प्रदेश में हमें जानकारी कहीं इतना रेट नहीं लगता, इतना नरसिंहपुर में लग रहा है। तो हम स्थानीय लोगों से भी कहेंगे ये भी अपने वाहन चलाना बंद करें, वो अपनी बात रखें कि भाई हमें कोई यहाँ इतना बड़ा व्यापार नहीं है, अपने गांव में रेत ले जाते हैं तो कम पैसे में उपलब्ध हो। और लोकल के जो लोग हैं उनको तो वैसे पहले भी छूट थी कि ग्राम पंचायत के काम के लिए लेके आए तो उनको रेत मिलना चाहिए। और बाहर की गाड़ी वालों को भी इतना अधिक रेट लगाना कहीं ना कहीं जाके ठीक नहीं है। अगर आपका कोई रेट ऐसा बहुत भारी होता तो भी हम मान लेते ठेके का, इतना महंगा ठेका भी नहीं है, ढाई सौ रुपये घन मीटर का है। ढाई सौ का आप सात सौ ले लो, आठ सौ ले लो, ये नहीं कि आप ढाई सौ का चार हज़ार लो। इस प्रकार से रॉयल्टी वसूली हो रही है, ये भी गलत है। लेकिन ये व्यक्तिगत गाड़ी वालों का और ठेकेदार का मैटर है।
कहीं ना कहीं जैसे पिछली बार आपने जो बयान दिया था, एक बेबाक विधायक के रूप में आप जाने जाते हैं कि 24 घंटे में धनलक्ष्मी को आप यहाँ से रवाना कर देंगे, लगातार आपके बयान चर्चाओं में रहते हैं। लेकिन जो स्थानीय लीडर हैं यहाँ के, सिर्फ संजय संजय शर्मा के लिए विधायक नहीं है, यहाँ से सांसद भी हैं, राज्यसभा सांसद भी हैं और तीन विधायक हैं, कहीं ना कहीं वो इस मामले से दूरी क्यों बनाए हुए हैं?
अभी व्यक्तिगत मामला है, आप उनसे पूछिए। भाई हमारे संज्ञान में कोई मामला आता है, कहीं भी किसी प्रकार की अनैतिकता का व्यवहार किसी के साथ हो, कहीं गुंडागर्दी हो रही हो, तो अगर हमारे संज्ञान में आएगा तो हम उसका विरोध करते हैं। और हमारे क्षेत्र में कहीं भी, चाहे स्थानीय लोग हों चाहे बाहर के हों, किसी को इस प्रकार से गैर कानूनी काम करने का अधिकार नहीं है। ना कोई सट्टा जुआ खिला सकता, ना कोई अवैध उत्खनन कर सकता, ना किसी प्रकार की गुंडागर्दी कर सकता। अगर कोई हमें जानकारी मामला आता है, स्थानीय लोग होते हैं उनका भी हम विरोध करते हैं, उनको भी पुलिस के द्वारा कार्रवाई करा के जेल के अंदर भिजवाया जाएगा, बाहर के लोग उनको भिजवाया जाएगा। और मैं मानता हूँ कि सारे दलों के जनप्रतिनिधियों को इस प्रकार की घटनाओं का विरोध करना चाहिए। आपका जिला है, आप यहाँ इस, आपकी जन्म हुआ है नरसिंहपुर ज़िले में, नरसिंह जहाँ पे आप पैदा हुए हैं उस ज़िले में अराजकता बढ़ती है तो उसका विरोध इन सबको करना चाहिए। आम नागरिक से लेके जनप्रतिनिधि किसी भी दल का हो, सबको इनका लोगों का ऐसे, ऐसे बाहरी तत्व चाहे स्थानीय तत्व हों, जो समाज विरोधी गतिविधियाँ करते हैं जिसमें कि समाज प्रताड़ित होती है, ऐसे लोगों को यहाँ से बाहर करना चाहिए। मैं आज भी कहूँगा कि अगर इस प्रकार का कोई भी जब मामला मेरी जानकारी में आया है, मैंने पहले भी कहा था चौबीस घंटे के अंदर ज़िले के हम बाहर कर देंगे, और आज भी कह रहे हैं कि अगर कोई मामला थोड़ा हमें कोई जानकारी में आता है तो हम तत्काल उस पर कार्रवाई तो एक घंटे के अंदर करवाते हैं।
सरकार गिरने के बाद, कांग्रेस की सरकार गिरने के बाद सबसे ज़्यादा अगर लोग बोलते हैं तो नरसिंहपुर ज़िले को नुकसान हुआ है। हमने देखा है कि तेंदूखेड़ा विधानसभा हो चाहे नरसिंहपुर हो, लगातार आप लोगों ने योजनाओं को लेकर सरकार से मांग की थी और वो सरकार ने मांग भी पूरी की थी। क्या लगता है कितना घाटा हुआ है कांग्रेस सरकार जाने के बाद ज़िले का? जो विकास होना था क्या उसमें ब्रेक लगा है?
ये तो मध्य प्रदेश के ही विकास रुक गया। नरसिंहपुर जिला या पूरा मध्य प्रदेश, माननीय कमलनाथ जी जैसा मुख्यमंत्री इस मध्य प्रदेश को मिलना नामुमकिन है। एक इतनी बड़ी सोच, इतना बड़ा विजन उनका था कि मध्य प्रदेश एक पूरे भारत में एक अलग राज्य के रूप में जाना जाता। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा था कि किसी दल को लेके, किसी ज़िले को लेके, हर ज़िले में समानता के साथ उद्योग लगवाना, इंडस्ट्री लगवाना, वहाँ के लोग बेरोजगारों को रोज़गार दिलाने की उनका पूरी मंशा थी। ये मध्य प्रदेश का नुकसान हुआ, नरसिंहपुर ज़िले का तो हुआ ही है। बाकी पूरे प्रदेश में जो विकास की गति रुकी है इन छः महीने में, अगर इस बार ने चाहा तो तीन तारीख को मतदान हो जाएगा, दस तारीख के बाद फिर से माननीय कमलनाथ जी इस प्रदेश को गति देने की जनता चाहेगी कि मध्य प्रदेश विकास करे तो कांग्रेस के पक्ष में मतदान करेगी और वापस उनको मुख्यमंत्री बना के फिर इस मध्य प्रदेश को विकास की गति में आगे बढ़ाएगी।
सांची हो, सुर्खी हो, लगातार आप चुनाव में आपको एक बड़ी ज़िम्मेदारी दे के रखी है कमलनाथ जी ने। जबलपुर में जब आप विधायक लखन घोंघरिया जी के पास गए थे उनके पारिवारिक कार्यक्रम में, तो कमलनाथ जी के साथ आप भोपाल गए थे। क्या लग रहा है उनसे जब आपने बात की होगी, सुर्खी जा रहे हैं, सांची जा रहे हैं, क्या कांग्रेस की वापसी आपको दिखाई दे रही है?
सौ प्रतिशत चाहे सुर्खी हो, सांची हो या पूरा चंबल संभाग हो, पूरे मध्य प्रदेश में जिस प्रकार से सरकार गिराई गई है और जिस प्रकार से कांग्रेस में माननीय कमलनाथ जी को कमज़ोर करके सरकार गिरा के दूसरे दल की सरकार बनाई है, जनता के मन में इनके प्रति आक्रोश है। ये चुनाव जनता ने अपने हाथ में ले लिया है। आप माननीय कमलनाथ जी का प्रोग्राम जहाँ भी हो रहा देखो, हज़ारों की संख्या में लोग आ रहे हैं। तो ये जब लोग आता है, जब उसकी इच्छा होती किसी को सुनने के लिए, तो उन्हें मालूम है कि निर्दोष आदमी को सत्ता से बेदखल किया है, अकारण उनको यहाँ से हटाया है। जनता ने तो पाँच साल के लिए चुना था, वो जनता का आज ही मन है कि माननीय कमलनाथ जी मुख्यमंत्री रहे। उन्होंने किसानों के कर्जे माफ़ किए थे। पंद्रह साल में भारतीय जनता पार्टी ने कोई कर्जे किसी किसान का एक पैसा माफ़ नहीं किया। हर किसान का बिजली का बिल आधा कर दिया था, जहाँ छः हज़ार तीन हज़ार कर दिया। पेंशन जहाँ तीन सौ तो छः सौ कर दी। मुख्यमंत्री विवाह योजना में, कन्यादान योजना में जो अट्ठाईस हज़ार की जगह इक्यावन हज़ार की है, तो एक आदमी, आम आदमी के मन में, कल ही मैं एक हमारे गाँव के किसान से बात कर रहा था, उन्होंने बताया भाई हमारी चार मोटरें हैं, हमें सीधे सीधे बारह हज़ार रुपये महीने का फ़ायदा हो गया है। हर तीन में एक इसमें चौबीस लगते हैं, बारह हज़ार लग रहे हैं। ऐसा सीधा अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप में किसान को फ़ायदा पहुँचा है। वो किसान के इसलिए मन कांग्रेस के प्रति है और माननीय कमलनाथ जी के प्रति है कि इनने केवल बातें की हैं, उनने काम किया है। मात्र पंद्रह महीने में जो गरीब वृद्धों के लिए, बच्चों के लिए, गरीब गरीब कन्याओं की शादी के लिए और मध्य प्रदेश में सर्वाधिक संख्या में किसान निवास करता है, उस किसान के लिए उन्होंने जो बिजली के बिल आधे करके और कर्जा माफ़ करके किया था, उससे किसान आज भी उनको दुआएँ देता है, आज भी उनके प्रति अच्छा भाव रखता है और आज भी किसान का आशीर्वाद है कि पुनः मुख्यमंत्री बने।
तेंदूखेड़ा विधानसभा की जो जनता है, एक तो ज़िले में आपका एक अलग नाम चलता है कि लगातार विकास पे आप फोकस करते हैं, आप हमेशा अपनी विधानसभा को एक अलग विजन में लेकर चलते हैं। आने वाले समय में आपके क्या एक माइंड में है कि तेंदूखेड़ा के लिए क्या बड़ी सौगातें आप देना चाहते हैं?
तेंदूखेड़ा में आधी विधानसभा में नहर है, आधी में नहर नहीं है। हम प्रयास करेंगे कि हमारा नर्मदा ये उत्तराखंड तट का जो क्षेत्र है, यहाँ की संपूर्ण जिला का यहाँ हिरन नदी से लेकर सिंधु नदी तक जो गांव यहाँ पर आते हैं, इन गाँवों में जिनकी परियोजना के माध्यम से हो या छोटे स्टॉप डैम के माध्यम से हो या बरगी की नहर का पानी उस तरफ से इस तरफ लाने का काम हो, केवल किसान के लिए सिंचाई की व्यवस्था पर्याप्त मात्रा में हो जाए, इसके लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे।
और युवाओं से क्या कहेंगे, इस पूरे ज़िले की जनता से क्या कहेंगे आने वाले त्योहारों को लेकर? नवरात्रि का पर्व था, दशहरा है, आज दिवाली आने वाली है, क्या शुभकामनाएं देंगे?
आज दशहरे का दिन है, पूरे जिलेवासियों को, प्रदेशवासियों को दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं। आज नवरात्रि का पर्व भी जो समाप्त हो, होने जा रहा है, इन्होंने पूरे जिलेवासियों ने बड़ी शांतिपूर्वक नवरात्रि मनाई है। मैं सबको साधुवाद देता हूँ और उनको बधाई देता हूँ। इसी प्रकार से प्रशासन द्वारा कोरोना का महा महामारी का समय चल रहा है, लोग मिलजुल कर अपने सोशल डिस्टेंसिंग रखें, हाथ धोते रहें, आपस में <clears throat> जागरूकता बनाए रखें, किसी को कोई दिक्कत होती है तो उसको अस्पताल भिजवाएं और सामंजस्य बना के इस लड़ाई को हम लड़ें। दीपावली की अभी आने वाली है, उस त्यौहार को भी सुख शांति का पर्व है, पूरे प्रदेश में अच्छे से मनाएं। सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
तो ये थे माननीय विधायक संजय शर्मा जी, जिनका चेहरा बता रहा है कि आने वाले समय में जो 10 तारीख में परिणाम आने हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा विश्वास है कि कांग्रेस की सरकार वापसी करेगी। कैसा लगा आपको आज का हमारा यह कार्यक्रम, हमें ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।